आपकी सुकून भरी नीन के लिए लेक कमफर्ट लाएं हैं लॉंग लास्टिंग, फुली कस्टमाइज और हाइली कमफर्टेबल मैट्रिसेस, अनबीटिबल प्राइसेस पर, क्यूंकि अच्छी नीन सपनों को हकीकत में बदलती हैं संपत करें 95849318 और द्योगी शहर में कॉरोना संक्रमर का दायरा धीर धीरे बढ़ता जा रहा है मंडिदीप पुलिस थाना एंचीजी जुगी बस्ती के बाद अब कॉरोना सतला पुर्थाना छेतर के राहुल नगर जुगी बस्ती तक पहुँच गया है स्वात विभाग को बुधार को देर रात प्राप्त हुई कॉरोना जाच रिपोर्थ में मंडिदीप इस्ते त्राहुल नगर निवासे एक वैक्ती की कॉरोना जाच रिपोर्थ पॉजिटिव आई है बताया जा रहा है कि मंडिदीप की सरकारी अस्पताल में संचालित फीवर क्लीनिक में उक्तवैक्ती सरदी बुखार की शिकायत लेकर पहुचा था लक्षणों के अधार पर डॉक्टर ने उसका सेंपल लेकर कॉरोना जाच के लिए भीजा बीती रात उसकी कॉरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है स्वात विवाग की टीम कॉरोना पेडित को राय से निस्थित कोविट सेंटर उपचार के लिए भेजने की तैयारी कर रहा है वहीं संबंदिच छेतर को कंटेनमेंट एरिया घोशित कर वेरिगेटिंग की जाएगी आपको बता दे कि बीते कुछ दिनों में शहर में बारा लोग कॉरोना से संक्रमित हो चोके हैं इसमें पांच मंडिरी पुलिस थाने के दो सरकारी अस्पताल, तीन महावी नगर, एक एचीजी जुकी पस्ती तता एक वेक्ति राहूल नगर का है शहर में कॉरोना संक्रमित के बढ़ते प्रवाब को देखते हुए जिला प्रशासन सपता हमें दो दिन टोटल लॉगडाउन करने पर विचार कर रहा है इस सम्मंद में बुद्वार को जिला मुख्याले पर एक बैठक का आईजन किया गया था जिसमें कलेक्टर उमा शंकर भारगव ने लोगों से सुझाब मांगे प्रदेश के साथ इस्थानी खबरे देखने के लिए आज ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर खबरों को लाइक और शियर करना ना भूले खबरों के सम्मेंद में अगर आपका कोई भी सुझाब हो तो हमें कमेंट्स बॉक्स में अवश्य लिखें